साथियों नमस्कार, स्वागत आप सभी का Agri Mission Coaching के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं शिव घोटिया आपका दोस्त हार्दिक स्वागत करता हूं। तो साथियों, जो साढ़े आठ बजे हमने लाइव किया था उसमें कुछ टेक्निकल इश्यूज आ रहे थे, इसी कारण एक बार मैंने वापस पुनः लाइव किया है। तो फटाफट सभी जुड़ जाइए और ये जो नया लिंक है वो सभी साथियों तक शेयर कर दीजिए। फटाफट जुड़िए और सभी साथियों तक ये लिंक है वो शेयर कर दीजिए। आज हम कृषि पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा 2021 का जो Question Paper है उसका एनालिसिस करेंगे। जो भी मेरे साथी आगे आने वाली कृषि पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए क्लास बहुत महत्वपूर्ण है। तो एक बार फटाफट पुनः लिंक शेयर कर दीजिए, क्योंकि जो आ, हम थोड़ी देर पहले साढ़े आठ बजे जो लाइव किया था उसमें क्या है कुछ टेक्निकल इश्यूज थे जिस कारण वो लाइव है वो नहीं हो पाया। तो एक बार सभी मेरे को बता दीजिए कि आपको वॉइस बिल्कुल क्लियर आ रही है। यदि वॉइस बिल्कुल क्लियर आ रही है तो एक बार डन डन सभी लिख दीजिए। यदि वॉइस क्लियर है तो एक बार सभी डन लिख दीजिए। फिर अपने स्टार्ट करेंगे। एक बार सभी यदि वॉइस क्लियर है तो डन लिख दीजिए, फिर अपने स्टार्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर रहे हैं आज की क्लास। और आप एक चीज़ का ध्यान रखिए, हम डेली लाइव आपको आना है और हम एक से बढ़कर एक अच्छे लेवल के जो क्वेश्चन है वो हम यहाँ डिस्कस किया करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, पंजाब छुहारा किस फसल की किस्म है। तो देखिए, पंजाब छुहारा मोस्ट इंपोर्टेंट वैरायटी है, जो बताना है आपको कि जो किस फसल की किस्म है। फटाफट इसके आंसर दीजिए। ऑप्शन आपके सामने बैंगन, प्याज, खजूर और टमाटर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा टमाटर। टमाटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, टमाटर की जो पंजाब छुहारा किस्म है, ये किस्म है PAU, Punjab agriculture university द्वारा विकसित किस्म है। और इसके फल कैसे होते हैं? नाशपाती आकार के फल रहते हैं। कैसे होते हैं? नाशपाती आकार के फल होते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट इंपॉर्टेंट वैरायटी है, नाशपाती आकार के फल होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 42, बयालीस नंबर क्वेश्चन है, 10 हेक्टेयर क्षेत्र हेतु डेढ़ सौ किलोग्राम नत्रजन प्रति हेक्टेयर की दर से कितने यूरिया किलोग्राम की आवश्यकता होगी? यानी आपसे पूछा क्या गया है कि अपने एक हेक्टेयर के सॉरी दस हेक्टेयर क्षेत्र है हमारे पास और अपने को क्या डालना है, डेढ़ सौ किलोग्राम नत्रजन प्रति हेक्टेयर के हिसाब से डालना है, तो अपने को कितने किलोग्राम यूरिया की आवश्यकता होगी ये बताना है आपको। तो इसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, आप फटाफट इसका आंसर दीजिए। तो अपने कैलकुलेट कैसे करते हैं, देखिए सौ इंटू तत्व की देय मात्रा, तत्व की देय मात्रा इंटू क्षेत्रफल बटे उर्वरक, उर्वरक में तत्व की मात्रा, में तत्व की मात्रा। तो देखिए इसका अपने कैलकुलेशन है वो कैसे करेंगे। हमारे पास देखिए हंड्रेड इंटू टोटल जो अपने को कितनी मात्रा चाहिए, यानी अपने को देनी है डेढ़ सौ किलोग्राम नाइट्रोजन पर हेक्टेयर देनी है, यानी डेढ़ सौ किलोग्राम हो जाएगा आपका। इसके साथ में आपका सौ इंटू डेढ़ सौ हमारी जो मात्रा है प्रति हेक्टेयर, और हमारा हेक्टेयर कितना है देखिए दस हेक्टेयर है, और बटे हमारे पास क्या हो जाएगा, यानी हमको जो इस यूरिया देनी है, यूरिया के अंदर कितनी नाइट्रोजन होती है, छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन होती है। तो जैसे हम इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास इसका जो आंसर है वो क्या जाए, लगभग बत्तीस सौ साठ किलोग्राम हो जाएगा। तो इसका जो नज़दीकी ऑप्शन है हमारा कितना है, बत्तीस सौ पचपन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, किस प्रकार के मृदा में किस प्रकार के मृदा अपरदन में मृदा मैट्रिक्स यानी प्रवेश नष्ट हो जाता है लेकिन लंबी अवधि तक पता नहीं चलता है। इंग्लिश में क्वेश्चन है, जो ये अंश कह रहे हैं कि इंग्लिश में क्वेश्चन हमें थोड़ा सा डिस्कस कीजिए। देखिए, in which type of soil erosion soil matrix is lost but remains undetected for long period, यानी ऐसा कौन सा मृदा अपरदन है जिसके अंदर क्या होता है, जो आपका मैट्रिक्स है वो तो उसका लोस्ट हो जाता है। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर आपको बताना है कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, फटाफट आंसर दे दीजिए। देखिए क्या होता है, परत सरण, आपकी नई अवस्थाएं पड़ी होगी मृदा सरण की, तो इसकी जो परत सरण अवस्था है या सीट इरोजन है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसमें जो मिट्टी का सबसे ज्यादा नुकसान होता है और इसके अंदर क्या है, पहली अवस्था ये फर्स्ट स्टेज होती है, इसके अंदर हमें क्या पता नहीं चलता, लेकिन सबसे ज्यादा उपजाऊ या फर्टाइल सोइल है उसका नुकसान होता है, और इसे क्या कहते हैं, किसान की रेंगती हुई मृत्यु भी कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सीट इरोजन। क्वेश्चन नंबर 44 है, आपको बोटनिकल नेम बताना है बार्ले का यानी जौ का। जौ का वानस्पतिक नाम क्या होगा? बहुत इजी क्वेश्चन है आपके लिए, तो ये आप सभी को पता होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option B Hordeum vulgare, Hordeum vulgare. तो चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 55, निम्न में से कौन सी बाजरा पर एक परजीवी खरपतवार है? देखिए यह जो ये आपका क्वेश्चन है, हर एग्जाम में, हर तीसरे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए कि आपका जो बाजरा है, बाजरा का जो एक पैरासाइटिक वीड है वो कौन सा है, यानी बाजरा का परजीवी खरपतवार कौन सा है, यानी ये आपका पैरासाइटिक रूप में रहता है उस फसल के ऊपर। तो देखिए आपके पास ऑप्शन है Loranthus species, Orobanche species, Cuscuta species, Striga species. तो इसमें आपका बाजरा के लिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? स्ट्राइगा स्पीसीज। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी स्ट्राइगा। तो बाजरा के लिए परजीवी खरपतवार है स्ट्राइगा। अब लोरेंथस है वो किसके लिए होते हैं, फटाफट बताइए कि लोरेंथस पे, जो लोरेंथस है किन खरपतवारों पे रहता है? तो आपका आम है, चंदन है, या जो ट्री स्पीसीज होती है इन पे ये रहता है। और आपका ओरोबंकी, ओरोबंकी आपने यदि आप खेत में गए हों और फील्ड में आपने देखा होगा कि ओरोबंकी है वो किस पे रहता है, जो आपकी सोलेनेसी कुल की जो फसलें होती है, जैसे सरसों के जड़ के पास आपने एक गुलाबी कलर का एक वीड देखा होगा, वो जड़ के साथ लगा होता है बिल्कुल, ये कौन सा होता है आपका? और तंबाकू की फसल में भी लगता है। इसके बाद में आपका जो कैस है, कैस्कुटा, इसको क्या कहा जाता है? अमरबेल कहा जाता है। क्या कहते हैं? कैस्कुटा रिफ्लेक्सा, इसको डोडर भी कहते हैं और इसको क्या कहा जाता है? अमरबेल भी कहा जाता है। उसके बाद में आपका जो स्ट्राइगा है, स्ट्राइगा को क्या कहते हैं? विच वीड भी कहा जाता है। और ये गन्ना, ज्वार, बाजरा और मक्का में है जो एक परजीवी खरपतवार के रूप में लगता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 56, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से किस अनाज की फसल में लाइसिन और ट्रिप्टोफेन की मात्रा सबसे कम होती है? तो आपको बताना है कि सबसे कम जो लाइसिन और ट्रिप्टोफेन की मात्रा वो किस फसल के अंदर होती है। देखिए लाइसिन और जो ट्रिप्टोफेन की मात्रा है वो सबसे कम पाई जाती है किस फसल में, इसका फटाफट आंसर दे दीजिए भी, फटाफट दीजिए इसका आंसर। लाइसिन और ट्रिप्टोफेन, एग्रीकल्चर स्टडी 56 का बी बता रहे हैं अभी। अनिल कुमार भरतपुर सी सी, फटाफट आंसर दीजिए भाई, बहुत इजी क्वेश्चन है। एग्रीकल्चर स्टडी बी, देखिए सभी पहला तो यहाँ से आप एक चीज़ क्लियर कर लेना कि जो लाइसिन और ट्रिप्टोफेन है वो सभी जो सीरियल्स क्रॉप होती है आपकी, अनाज वाली जो फसलें होती है सभी के अंदर क्या पाई जाती है, मात्रा कम पाई जाती है।
और जो आपकी दलहनी फसलें होती है, यानी जो पल्स क्रॉप होती है, पल्स क्रॉप में क्या होता है, मिथियोनिन की कमी पाई जाती है। तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। तो इसका क्या है, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी, यानी मेज या मक्का है, इसके अंदर क्या है, जो आपकी लाइसिन और ट्रिप्टोफेन की मात्रा कम पाई जाती है। लेकिन कुछ वेराइटीज है, QPM quality protein maize S K Vasal द्वारा कुछ वैरायटी विकसित की गई थी, आपको पता होगा, जिसके अंदर क्या है, यानी लाइसिन और ट्रिप्टोफेन की मात्रा क्या थी, उसमें अच्छी खासी थी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 57 नंबर, इसे रेशों का राजा भी कहा जाता है। फटाफट आंसर दीजिए भी, रेशों का राजा किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए आपके पास फ्लैक्स, ऑप्शन बी है जूट, ऑप्शन सी है कपास, ऑप्शन डी है सनई। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option C cotton. Easy question था, कॉटन को क्या कहा जाता है, रेशों का राजा कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 58, 58 नंबर हमारा क्वेश्चन है। देखिए, आधार बीज के थैले पर किस रंग का टैग लगा होता है? जो फाउंडेशन सीड होता है, फाउंडेशन सीड के जो थैला होता है उसके ऊपर टैग कौन सा होता है ये आपको बताना है। उस पे देखिए कैसा टैग होता है, ऑप्शन है पीला, सफेद, हरा, नीला। बहुत इजी क्वेश्चन है, तो इसका क्या है आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सफेद। बिल्कुल भाई, शाबाश अंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 59 क्वेश्चन, 59 नंबर क्वेश्चन हमारा बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। International society of soil science प्रणाली के मिट्टी के वर्गीकरण के अनुसार सिल्ट के कणों का व्यास एमएम होना चाहिए। तो यानी आपको बताना क्या है कि जो इंटरनेशनल सोइल सोसाइटी है उसके अनुसार, यानी उसने क्लासिफिकेशन किया है सोइल का, उसके अकॉर्डिंग जो आपका सिल्ट होता है उसका जो साइज है, उनके पार्टिकल्स का साइज कितना रहता है, तो उसका आपको बताना है। तो फटाफट बताइए उसका साइज कितना रहता है। देखिए भाई, ऑप्शन डी है आपके पास पॉइंट जीरो जीरो दो से कम, ये किसका होता है, ये आपका रहता है क्ले का, यानी पॉइंट जीरो जीरो दो से कम किसका, क्ले का रहता है। उसके बाद में आपका पॉइंट जीरो दो से पॉइंट जीरो जीरो दो एम एम है वो किसका होता है, सिल्ट का रहता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और जो आपका इसके बाद में पॉइंट दो से पॉइंट जीरो दो रहता है वो किसका, जो सैंड के कोर्स पार्टिकल होते हैं, नहीं बड़ी आकार की बालू होती है उसका, सॉरी महीन आकार की बालू होती है जो आपकी फाइन सैंड होती है। और ये क्या रहती है, कोर्स जो सैंड होती है, बड़े आकार की बालू होती है उसका। तो आपका यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा 60 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने केंद्रीय कृषि अभियांत्रिकी संस्थान central institute central institute of agriculture engineering, जो आपका ये एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का इंस्टीट्यूट है वो कहाँ है ये बताना आपको। ऑप्शन ए है झांसी, ऑप्शन बी है भोपाल, ऑप्शन सी है जबलपुर, ऑप्शन डी है हैदराबाद। फटाफट आंसर दे दीजिए भाई। बिल्कुल ऑप्शन बी हो जाएगा आपका correct answer, Bhopal. Option B हो जाएगा, भोपाल के अंदर है। आप सभी के अंकुश शोरान है, अंश है, अनिल कुमार है, सभी के करेक्ट आंसर हो जाए, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहे हैं भाई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 61 नंबर क्वेश्चन है। देखिए हमने आज क्या है लाइव क्लास स्टार्ट की है, तो थोड़ा क्या है एक दो दिन आपको लगेंगे जिसमें सिस्टम में क्या है कुछ टेक्निकल इश्यूज भी आ रहे हैं, तो फटाफट आंसर दीजिए। 61 नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए। कुफरी पुखराज, कुफरी सीतमान तथा कुफरी अलंकार इसकी किस्में हैं। तो आपको पता है, देखते ही आपने आइडिया लगा लिया होगा किस चीज़ का कि जिन किस्मों के आगे क्या लगा होता है कुफरी, वो किस्में किस फसल की रहती है, वो सभी की सभी आपकी किस्में किसकी रहती है, आलू की रहती है, आलू की रहती है। अब आप बता दीजिए क्यों इसके आगे कुफरी क्यों लगा होता है, आलू की जो वेराइटीज होती है उनके आगे कुफरी क्यों लगा होता है, फटाफट बता दीजिए भाई। आपसे आशा करता हूं कि आप ये बता सकते हो कि कुफरी क्यों लगा होता है, फटाफट बता दीजिए, फिर आगे चलते हैं भाई। कुफरी क्यों लगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 62 नंबर, पुष्कर किसकी खेती के लिए जाना जाता है? देखिए अनिल कुमार कह रहे हैं कि भरतपुर, सॉरी अनिल कुमार भरतपुर कह रहे हैं कि ये तो सिलेबस में नहीं है सर, फिर भी प्रश्न आ गया। देखिए आपको बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि जो चीज़ आपके सिलेबस में, ये नहीं कह रहा मैं बहुत, आपके दो तीन क्वेश्चन है वो आउट ऑफ सिलेबस आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस 62 नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए, पुष्कर की खेती, पुष्कर किस खेती के लिए जाना जाता है? अजमेर में जो पुष्कर है वो किस फसल की खेती के लिए जाना जाता है? ऑप्शन है टमाटर, खजूर, गुलदाउदी और गुलाब। और ये पहले भी कृषि पर्यवेक्षक में पूछा जा चुका है क्वेश्चन, तो ये किसके लिए जाना जाता है? करेक्ट आंसर बता दीजिए फटाफट, फटाफट बताइए भी करेक्ट आंसर इसका, फटाफट इसका करेक्ट आंसर बता दीजिए भाई।
इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपने पास गुलाब की जो पुष्कर अजमेर है वो किसके लिए जाना जाता है? गुलाब के लिए। इसी के साथ एक क्वेश्चन आपसे मैं और पूछता हूं कि आपका जो चेती गुलाब है या दसमक गुलाब है उसकी खेती के लिए कौन सा राजस्थान का क्षेत्र है वो जाना जाता है? बताइए अभी, चेती या दसमक गुलाब के लिए, चेती या जो दसमक गुलाब होता है इसके लिए कौन सा राजस्थान का क्षेत्र जाना जाता है? डाईमेथोड आपको बाद में बताना है, जो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं चेती गुलाब के लिए राजस्थान का कौन सा क्षेत्र है वो जाना जाता है, फटाफट आंसर दीजिए भी, क्योंकि डाईमेथोड आप क्यों बता रहे हो अंश, क्योंकि आपने ये क्वेश्चन जो पहले आप देख चुके हो। आगे हम जो नए नए क्वेश्चन आएंगे उसके आप आंसर दोगे तो आपके लिए बहुत अच्छी बात होगी। क्वेश्चन नंबर 63, यह एक प्रणालीगत कीटनाशक है, यानी आपको यह बताना है कि सिस्टमिक जो इंसेक्टिसाइड है वो कौन सा है, सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड कौन सा है वो आपको बताना है। देखिए प्रणालीगत या सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड क्या होता है, ये क्या होता है, पूरे प्लांट के जो टिश्यू होते हैं, टिश्यूज के अंदर जैसे अपने प्लांट पे डालते हैं पूरे ये जैसे उस टिश्यूज में चला जाता है, जिससे क्या होता है पौधे का कोई भी भाग यदि कीट वो उसको खाता है तो वो कीट है वो मर जाता है। तो सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड आपको बताना है। इसमें से आपका सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड हो जाएगा डाईमेथोट। देखिए अंश, आप बताइए डाईमेथोट का जो ट्रेड नेम होता है वो क्या होता है, क्योंकि आप डाईमेथोट तो आंसर दे चुके हो, तो ट्रेड नेम बताइए फटाफट क्या होता है। कोई एक्स्ट्रा नॉलेज भी तो लीजिए, आपने रिवीजन हो रहा है आपका, अच्छी बात है। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर हमारा 64, जिब्रेलिन्स की खोज जापानी वैज्ञानिक ने किस वर्ष में की थी? सॉरी, वैज्ञानिक ने वर्ष 1926 में की थी, यानी जिब्रेलिन की खोज करने वाला वैज्ञानिक है वो कौन सा था? फटाफट आंसर दीजिए। ऑप्शन ए है कुरासोवा, ऑप्शन बी है चार्ल्स डार्विन, ऑप्शन सी है एंटोसोवा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, कुरासोवा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है sixty five, sixty five number question हमारा, वाइटिस विनीफेरा किस फल का वानस्पतिक नाम है? वाइटिस विनीफेरा किस फसल का वानस्पतिक नाम है? तो इसका आंसर फटाफट दीजिए, अमरूद, अनार, अंगूर और बेर। बहुत इजी क्वेश्चन था आपका, क्योंकि वाइटिस विनीफेरा किसका? अंगूर का वानस्पतिक नाम रहता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अंगूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 66, गमोसिस या गोदारती किस फसल से संबंधित है? गमोसिस या जो गोदारती है वो किस फसल से संबंधित है? इसका आंसर दीजिए आप, नींबू वर्गीय फल, पपीता, बेल और आम से। एक गमोसिस डिजीज होता है फाइटोफ्थोरा पामीवोरा द्वारा, और जो एक क्या है फंगल डिजीज है, फंगस द्वारा होता है, और किस फसल में होता है फटाफट बता दीजिए भी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नींबू वर्गीय, यानी आपके जो नींबू वर्गीय फल होते हैं उनके अंदर गमोसिस डिजीज होता है, जिसमें क्या है कि गोंद जैसा पदार्थ है वो स्रावित होने लग जाता है प्लांट से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, खजूर का वानस्पतिक नाम। बहुत इजी क्वेश्चन है, खजूर का वानस्पतिक नाम क्या होगा अभी? खजूर का वानस्पतिक नाम, तो इसका आपके पास ऑप्शन नंबर एक है फोनिक्स डक्टाइलिफेरा। सभी का ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इसमें तो कोई गलत होने की गुंजाइश भी नहीं है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 68। देखिए आपको क्या है, पुराने क्वेश्चन पेपर सोल्व करने का फ़ायदा क्या मिलेगा आपको। देखिए आप एक एग्जामिनर की जो मेंटेलिटी है क्वेश्चन पेपर जो सेट करने की, वो आप देखिए क्या है। 2018 का जो कृषि पर्यवेक्षक का जो पेपर हुआ था उसके अंदर क्या पूछा गया था, आपको याद हो तो विंटर चेरी पूछा गया था कि किस औषधीय, सीधा पूछा गया था कि विंटर चेरी किस फसल का दूसरा नाम है। तो देखिए विंटर चेरी किसका था, अश्वगंधा का था। अब की बार इसने क्या पूछ लिया, बिल्कुल हूबहू उसी पैटर्न पर इसने क्वेश्चन पूछा है कि लिकोरिस है किस नाम से जाना जाता है, यानी लिकोरिस किसे कहा जाता है। तो देखिए लिकोरिस मुलेठी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, ल्यूकेरिस कहा जाता है। तो यदि आप इंग्लिश टर्मिनोलॉजी थोड़ी ध्यान में रखेंगे तो आपके क्वेश्चन है आपके करेक्ट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 69, इसको चाइनीज लेयरिंग, पोट लेयरिंग, मार्कोटेज या गुट्टी के नाम से भी जाना जाता है। देखिए कौन सी विधि है प्रोपेगेशन की जिसको चाइनीज लेयरिंग भी कहते हैं, पोट लेयरिंग भी कहते हैं, मार्कोटेज भी कहते हैं या गुट्टी के नाम से भी जाना जाता है। बहुत इजी क्वेश्चन है, बताइए भी फटाफट। सेवेंटी, सॉरी, 69 का आंसर क्या होगा? 69 का आंसर क्या होगा? एयर लेयरिंग होगा। क्या होगा? एयर लेयरिंग होगा, गुट्टी दाब भी जिसे कहा जाता है। एयर लेयरिंग क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये एयर के अंदर है, इसको अपने लेयरिंग है वो की जाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सेवेंटी नंबर क्वेश्चन, सिंचाई की यह प्रणाली पौधे को उसके उपभोग्य उपयोग के बराबर पानी की आपूर्ति करता है। यानी इसका कहने का मतलब क्या है कि ऐसी कौन सी विधि है सिंचाई की जिसके अंदर क्या है, जितने पानी की आवश्यकता होती है उतना ही पानी उसको मिलता है। कौन सी विधि है ऐसी? तो बहुत इजी क्वेश्चन है और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बूंद बूंद यानी ड्रिप इरिगेशन। और आप ये बताइए कि जो ड्रिप इरिगेशन है वो किस देश से, यानी किस देश में इसकी खोज हुई है ड्रिप इरिगेशन की? आपने खूब पढ़ा होगा। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी वन, आमतौर पर डैश प्रतिशत पैक्टिन अच्छी जेली बनाने के लिए पर्याप्त होता है। बिल्कुल अंकुश शोरान, इजराइल बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। और आप ये बता सकते हो कि जो ये इजराइल में खोजा गया था वो साइंटिस्ट कौन था, यानी इस विधि को विकसित करने वाला साइंटिस्ट कौन था। देखिए क्वेश्चन नंबर अपना नेक्स्ट था, आमतौर पर डैश प्रतिशत पैक्टिन अच्छी जेली बनाने के लिए पर्याप्त है। तो यानी पैक्टिन बनाने के लिए, सॉरी जेली बनाने के लिए जो पैक्टिन की मात्रा है वो कितनी होनी चाहिए, पैक्टिन की मात्रा कितनी होनी चाहिए? अंकुश शोरान बी बता रहे हैं अभी, बी आपका गलत होगा, करेक्ट आंसर नहीं होगा। कभी भी एक प्रतिशत से ज़्यादा पैक्टिन की मात्रा नहीं होनी चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, पॉइंट पाँच से एक प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, सेवेंटी टू, यह भारत के लिए स्वदेशी फल है। देखिए भारत के लिए पूछा गया कि स्वदेशी फल कौन सा है। अब स्वदेशी का मतलब क्या है? ऑप्शन आपके पास बेर, पपीता, सेब और इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बेर। देखिए स्वदेशी क्या है, यानी कौन से फल की उत्पत्ति भारत के अंदर हुई है, ओरिजिन सेंटर किस फल का भारत के अंदर है। तो देखिए पपीता का मैक्सिको है, आपको पता है, और सेब का भी भारत में नहीं है। अभी सेब का मेरा थोड़ा सा क्लियर नहीं है कि आ, कौन सा देश है, लेकिन भारत नहीं, ये कंफर्म है। और बेर आपको पता है कि इसका उत्पत्ति स्थान कहाँ है, भारत है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए बेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवेंटी थ्री, शुगर बेबी किस फसल की प्रजाति है? यानी आपको शुगर बेबी किस्म किस फसल की वैरायटी है वो बताना है। देखिए शुगर बेबी बहुत इंपॉर्टेंट वैरायटी है, बार बार एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो फटाफट 73 नंबर का आंसर है वो दे दीजिए कि देखिए ये कचरी और जो टिंडा है वो हो ही नहीं सकता, आपको डाउट होगा वो खरबूजा और तरबूज के अंदर हुआ। जैसे दुर्गापुरा मधु है, दुर्गापुरा केसर है, ये वैरायटी बार बार जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है वो पूछता है। तो इसका करेक्ट आंसर बता दीजिए क्या होगा। देखिए सचिन इंदलिया सी बता रहे हैं, सी तो बिल्कुल नहीं होगा, टिंडा तो बिल्कुल नहीं होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? तरबूज हो जाएगा। वाटरमेलन की sugar baby most important variety रहती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 74, प्राइड ऑफ इंडिया निम्न में से किस फसल की किस्म है? देखिए प्राइड ऑफ इंडिया किस फसल की किस्म है, फटाफट आंसर दीजिए। आपके पास ऑप्शन है गांठ गोभी, लेट्यूस, फूल गोभी और पत्ता गोभी। सभी की सभी क्रूसीफेरी कुल की जो आपकी सब्जियां वो आपके सामने ऑप्शन के अंदर है। 74 का आंसर क्या होगा? बिल्कुल डी होगा भी, बिल्कुल डी होगा। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पत्ता गोभी, pride of India variety. Next question हमारा 75 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फल सूखा प्रतिरोधी है? 75 नंबर क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है आपका अंगूर, ऑप्शन बी है अनार, ऑप्शन सी है अमरूद, ऑप्शन डी है आपके पास आम। देखिए जो आपका सूखा सहनशील या प्रतिरोधी जो फल है वो कौन सा है, फटाफट आंसर दे दीजिए भी। आपको पता होगा हमारे राजस्थान के अंदर बाड़मेर क्षेत्र में अनार का उत्पादन अच्छी खासी मात्रा में हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है, ये फ्रूट कैसा है आपका सूखा प्रतिरोधी फ्रूट है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका अनार। अनार क्या है, सूखा प्रतिरोधी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 76 नंबर क्वेश्चन है हमारा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए भी, ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए भी। हमारा 76 नंबर क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था और ये बहुत कम लोगों का क्वेश्चन है वो करेक्ट हो पाया था। 76 नंबर क्वेश्चन है, नर्सरी में पौध उगाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त माध्यम हो सकता है? यानी आपसे पूछा क्या गया है, देखिए which can be the growing media for raising the seedling in nursery. यानी आपको मीडिया पूछा गया है कि कौन सा इसमें से नर्सरी उगाने के लिए मीडिया हो सकता है। तो आपके सामने ऑप्शन क्या है, पेलाइट है, पेरलाइट है, मृदा है, स्पेगनम मोस है, यानी जो एक प्रकार की घास होती है उपरोक्त सभी। देखिए बिल्कुल पेरलाइट में भी उगाया जा सकता है। आपने कोकोपिट का नाम सुना होगा, इसके अंदर कोकोपिट भी हो सकता है, पेरलाइट भी हो सकता है। मिट्टी के अंदर आपको पता है मीडिया का काम तो करता ही है, अपने पौधे उगा सकते हैं आसानी से। और जो आपकी स्फेगनम मोस घास होती है उसके अंदर भी अपने जो नर्सरी है पौधे उगाने के लिए काम में ले सकते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 77, which country is the largest producer of mango in the world. तो आपको बताना है विश्व में आम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है। ऑप्शन आपके पास, ऑप्शन ए है म्यांमार, ऑप्शन बी है भारत, ऑप्शन सी है चीन, ऑप्शन डी है थाईलैंड। तो विश्व में सबसे बड़ा आम का उत्पादक देश है वो भारत है। एक मैं मोटा मोटा एक आपको आइडिया दूं, लगभग 50% जो प्रोडक्शन है, यानी ये एग्जैक्ट डाटा नहीं है, आपने कहीं 50 पढ़ा होगा, कहीं 54 पढ़ा होगा, कहीं 45 पढ़ा होगा। चलिए तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा 78 नंबर क्वेश्चन है, jail, jam generally contains total soluble solid, यानी जैम के अंदर जो साधारणतया टीएसएस होता है, यानी टोटल सोल्यूबल सॉलिड होता है, वो कितना होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार ये क्वेश्चन है वो बिल्कुल डेली, आज से डेली क्लास होगी अंश, बिल्कुल आप डेली लाइव आया करो और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने साथियों तक शेयर कीजिए। जितने आप डेली लाइव आओगे बिल्कुल अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो लेके आपके सामने उपस्थित होऊँगा। तो इसका करेक्ट आंसर बता दीजिए, जेम में साधारणतः टी टी एस एस प्रतिशत कितना होता है? तो जेम के अंदर 68.5% है वो क्या होता है आपका टी एस एस होता है। जेली के अंदर कितना होता है? जेली के अंदर जो टी एस एस है वो कितना होता है बताइए भी, जेली के अंदर कितना होता है? चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, देखिए 81, foot and mouth disease is, यानी जो एफएमडी होता है वो कैसा होता है? ऑप्शन ए है कंटेजियस, ऑप्शन बी है बैक्टीरियल, ऑप्शन सी है विटामिन डिफिशियंसी डिजीज और ऑप्शन डी है पैरासाइटिक। यानी खुरपका मुंहपका रोग है वो कैसा होता है? आपका ऑप्शन ए है संसर्ग, ऑप्शन बी है जीवाणुजन्य, ऑप्शन सी है विटामिन की कमी वाला रोग, ऑप्शन डी है परजीवी जन्य रोग। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? कंटेजियस, ऑप्शन ए कंटेजियस रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग पशुओं में विरेचक के रूप में किया जाता है? यानी आपका जो विरेचक कह सकते हो या प्रगेटिव कह सकते हो, कौन सा प्रगेटिव के रूप में इसमें से काम में लिया जाता है? निम्न में से किसका प्रयोग पशुओं में विरेचक यानी प्रगेटिव के रूप में किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसके आपके सामने ऑप्शन इस प्रकार है, आपके सामने ऑप्शन है ए है मैग्नीशियम सल्फेट, बी है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, ऑप्शन सी है अरंडी का तेल और ऑप्शन डी है उपयोग सभी। तो देखिए मैग्नीशियम सल्फेट को भी काम में लेते हैं, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड को भी काम में लिया जाता है, अरंडी का तेल भी काम में लिया जाता है। तो इसका मतलब आपका आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यानी जो आपका परगेटिव है या विरेचक है, और परगेटिव या विरेचक होते क्या हैं, यानी इनको खिलाने से पशुओं में क्या है, वो दस्त होने लग जाते हैं, उसे अपने क्या कहते हैं, परगेटिव या विरेचक कहा जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 83, गर्बर टेस्ट का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए है दूध में प्रोटीन प्रतिशत ज्ञात करने के लिए, ऑप्शन बी है दूध में वसा प्रतिशत ज्ञात करने के लिए, ऑप्शन सी है दूध की अम्लता ज्ञात करने के लिए और ऑप्शन डी है दूध में एस एन एफ प्रतिशत ज्ञात करने के लिए। गर्बर टेस्ट इसके लिए किया जाता है। तो गर्बर टेस्ट आपने देखा होगा, आज से थोड़े टाइम पहले आपने एक मशीन देखी होगी, गर्बर मशीन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दूध में वसा प्रतिशत ज्ञात करने के लिए, क्योंकि इसके अंदर आपका ब्यूटायरोमीटर रख के क्या है, घुमाया जाता है गर्बर मशीन के अंदर, इसे गर्बर टेस्ट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 84 नंबर क्वेश्चन, भारत में पाई जाने वाली ऊंट की कुबड़ युक्त अरेबियन प्रजाति को सामान्यतः कहा जाता है। देखिए दो प्रकार का ऊंट होता है, एक आपका कुबड़ रहित होता है और एक कुबड़ सहित होता है। यानी एक के अंदर कुबड़ पाई जाती है और एक के अंदर क्या होता है, कुबड़ नहीं पाई जाती है। तो आपको बताना है कि जो कुबड़ युक्त ऊंट होता है उसे क्या कहते हैं या उसका नाम क्या होता है। तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ड्रोमेडेरी कैमल कहते हैं इसे। एक होता है आपका बैक्टीरियन ऊंट और एक होता है ड्रोमेडेरी। बैक्टीरियन ऊंट क्या होता है, इसके अंदर आपकी कुबड़ नहीं पाई जाती है, और ड्रोमेडेरी में क्या होता है, आपकी कुबड़ युक्त होता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 85, मेमने में पूंछ हटाने को कहा जाता है। यानी मेमने के अंदर जो अपने टेल हटाते हैं इसे क्या कहते हैं। ऑप्शन आपके पास knocking, option B docking, option C है डिटेलिंग, ऑप्शन डी है डिटेंचिंग। फटाफट आंसर दे दीजिए, इजी क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछा भी जाता है। तो मेमने में पूंछ हटाने को क्या कहा जाता है, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा डोकिंग। क्या हो जाएगा, डोकिंग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 86, छियासी नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित दवाओं में से कौन सी जानवरों में इस्तेमाल होने वाली कृमिनाशक दवा है? यानी आपको कृमिनाशक दवा बतानी थी कि कौन सी है। ऑप्शन आपके पास मेलोक्सिकैम, ऑप्शन बी है ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, ऑप्शन सी है आइवरमेक्टिन और ऑप्शन डी है पोटेशियम परमैंगनेट। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए पेपर के अंदर आपका ये क्वेश्चन है वो डिलीट कर दिया गया था। वो डिलीट क्यों किया गया था? क्योंकि काफ़ी बच्चों ने रेट लगाई थी कि सर इसका आंसर क्या हो सकता है, पोटेशियम परमैंगनेट हो सकता है और आइवरमेक्टिन भी हो सकता है। बोर्ड ने पहले की में क्या इसका आंसर आइवरमेक्टिन माना था। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका क्या हो सकता है, दोनों हो सकते हैं बिल्कुल, लेकिन इसका मोस्ट सूटेबल आंसर है वो आइवरमेक्टिन रहेगा और पोटेशियम परमैंगनेट भी हो सकता है, इसलिए बोर्ड ने इसको डिलीट कर दिया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 87, गाय की होलिस्टीन फ्रीजन नस्ल का उत्पत्ति स्थान है। गाय की होलिस्टीन फ्रीजन यानी एचएफ है, उसका उत्पत्ति स्थान कौन सा है? होलैंड, स्कॉटलैंड, स्विट्जरलैंड, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option A, Holland. Holland भी कह सकते हो। आज इसे होलैंड को किस नाम से जाना जाता है? नीदरलैंड के नाम से इस देश को जाना जाता है एचएफ। दूध के अंदर ये सबसे ज़्यादा दूध देने वाली नस्ल है और गाय की सबसे क्या है, दुनिया की सबसे भारी नस्ल भी इसको माना जाता है। दुनिया की सबसे भारी नस्ल है, सबसे अधिक दूध उत्पादन होता है इसका। इसका उत्पत्ति स्थान होलैंड या नीदरलैंड है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 88 नंबर क्वेश्चन है, खीस के बारे में निम्न में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? खीस के कार्य, खीस के बारे में आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए ऑप्शन ए है खीस में विटामिन ए भरपूर मात्रा में होता है। ऑप्शन बी है खीस को नवजात पशु के जन्म के बाद आधे से दो घंटे के अंदर चाहिए। ऑप्शन सी है खीस विरेचक के रूप में कार्य करता है। ऑप्शन डी है खीस को शरीर भार के 20% से देना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। आपने कह सकते हैं ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि देखो इसने तो पूछा है सही नहीं है, यानी गलत पूछा है। ऑप्शन ए क्या है? बिल्कुल करेक्ट है, विटामिन ए अच्छी मात्रा में होता है। ऑप्शन बी भी आपका करेक्ट है, क्योंकि आधे से दो घंटे के अंदर खींच पिलाना चाहिए नवजात को। ऑप्शन सी भी बिल्कुल करेक्ट है कि प्रगेटिव या विरेचक के रूप में काम करता है। तो इसका आपका यानी गलत कौन सा है, तो आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, जो कि आपका गलत है। और खीस कितना पिलाना चाहिए बच्चे के शरीर भार का 10% है वो पिलाया जाता है।
चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 89 नंबर क्वेश्चन हमारा, कैप्रा हिरकस वैज्ञानिक नाम है। देखिए जो कैप्रा हिरकस है वो वैज्ञानिक नाम किसका है? बकरी का, गोवंश का, भेड़ का और भैंस का। इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट, कैप्रा हिरकस बकरी का जो वैज्ञानिक नाम है वो होता है। भेड़ का नाम क्या होता है? ओविस एरिस होता है। और भैंस का क्या होता है? बोविलिस, बोविलिस होता है। और गोवंश का क्या होता है बताइए भी, गाय का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? फटाफट आप बताइए भी, मैंने तीन बता दी, आप भी बताइए, बताइए फटाफट। गाय का वैज्ञानिक नाम क्या होता है भी? बोस इंडिकस होता है या बोस टार्सस होता है? देखिए बोस इंडिकस और बोस टार्सस दोनों ही होते हैं। बोस इंडिकस किसका होता है? भारतीय गाय का होता है। और बोस टोरसस है वो किसका होता है? विदेशी गाय का होता है, यानी कुबड़ रहित जो गाय होती है उसका नाम होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 90 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से बकरी की विदेशी नस्ल है। देखिए विदेशी जो बकरी की विदेशी नस्ल है वो आपको बताना है कि इसमें से कौन सी है वो बकरी की विदेशी नस्ल है। ऑप्शन है टोगनबर्ग, ऑप्शन बी है बारबरी, ऑप्शन सी है जमुनापारी, ऑप्शन डी है बीटल। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए टोगनबर्ग आपकी है, क्या है? विदेशी नस्ल है या एग्जोटिक ब्रीड है जिसे गोट की कहा जा सकता है। देखिए बारबरी मोस्ट इंपोर्टेंट नस्ल रहती है आपकी भेड़ की, क्योंकि बारबरी है इसे सिटी गोट कहा जाता है और ये घरों में बांधकर पालने के लिए उपयुक्त रहती है। बकरी की सबसे सुंदर नस्ल मानी जाती है। जमुनापारी नस्ल भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। जमुनापारी नस्ल क्या है? भारतीय भेड़ के अंदर क्या होती है? सबसे बड़े आकार की नस्ल रहती है। और ये क्या तोतामुख दिखावटी नस्ल है, यानी रोमन नाक होता है इसका, और ये बड़े आकार की भारतीय नस्लों के अंदर रहती है। बीटल के अंदर क्या है? ये पंजाब इसका क्या माना जाता है? ओरिजिन पैलेस, और इसके अंदर जो मेल है इसके अंदर दाढ़ी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 91, किस कुक्कुट रोग को न्यू कैसल डिजीज के नाम से जाना जाता है? बहुत इजी क्वेश्चन है। Which poultry disease is also known as Newcastle disease? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन है रानीखेत, आईबीडी, ऑप्शन सी है कॉक्सी कॉक्सीडियोसिस, ऑप्शन डी है फाउल पॉक्स। तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रानीखेत। एक रानीखेत जगह उत्तराखंड के अंदर जहां इस रोग को पहले देखा गया था, तो इसी के नाम पे इसका रोग का नाम पड़ गया रानीखेत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 92, बानवे नंबर क्वेश्चन है हमारा, जो एक वयस्क पूर्ण मुँह, पूर्ण मुँह वाले ऊंट में दांतों की संख्या होती है। तो ऊंट के अंदर दांत कितने होते हैं कुल, वो आपको बताना है। और ऊंट के अंदर कितने होते हैं, बाकी दूसरे पशुओं के अंदर कितने दांत होते हैं, तो वो आप फटाफट बताइए। देखिए ऊंट के अंदर दांत कितने होते हैं, ऊंट के अंदर थर्टी फोर, चौंतीस दांत होते हैं। और अन्य हमारे जो सिलेबस के अंदर पशु है, गाय, भैंस, भेड़, बकरी, इनमें कितने बत्तीस दांत है वो रहते हैं। बिल्कुल ऊंट के बारे में पूरी डिटेल से आपको पढ़ाएंगे। बिल्कुल ज़्यादा से ज़्यादा अपने इस लिंक को साथियों तक शेयर करें और जितनी आप क्लास में संख्या में डेली लाइव आओगे उतने एक से बढ़कर एक अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो आपके सामने मैं डेली लाइव लेके आऊँगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 93 नंबर क्वेश्चन है, 93 बहुत इजी क्वेश्चन है, क्योंकि आपने देखा होगा जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है वो हर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछता है। आपने इस एग्जाम के बाद में कितने देखे होंगे, उस इस एग्जाम से पहले आपने कितने एग्जाम देखे होंगे, जिसके अंदर ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान स्थित है। तो केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, फटाफट आंसर दे दीजिए। ऑप्शन है कुशीनगर उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है अविकानगर राजस्थान में, ऑप्शन सी है भोपाल, ऑप्शन डी है नई दिल्ली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अविकानगर राजस्थान के अंदर अविकानगर टोंक। और उन्नीस सौ बासठ के अंदर इस इंस्टीट्यूट की स्थापना हुई है केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान की। इसके द्वारा भेड़ की कुछ नस्लें भी विकसित की गई है, जैसे अविवस्त्र है, अविकालीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 94 नंबर क्वेश्चन है, हंसिया के आकार के सींग निम्नलिखित में से किस भैंस की नस्ल की विशेषता है? यानी जो सीकल टाइप सींग है या सीकल टाइप हॉर्न है या हंसिया के आकार के सींग है वो किस नस्ल के होते हैं? तो ऑप्शन आपके पास भैंस की जो नस्ल है नीली रावी, ऑप्शन बी है सूरती, ऑप्शन सी है मेहसाणा, ऑप्शन डी है मुर्रा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सूरती। तो अपने बोलते भी हैं अमूमन भाषा में क्या सूरत है क्या शकल है, तो आपको ऐसे याद रखना है कि क्या सूरत है क्या शकल है, आ, क्या सूरत है और क्या शकल है। तो ये क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर सूरती हंसियाकार के सींग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 95 नंबर क्वेश्चन, यदि दूध का सी एल आर अट्ठाईस है, दूध का विशिष्ट घनत्व क्या होगा? यानी आपको स्पेसिफिक ग्रेविटी बतानी है दूध की कितनी हो, होगी। ये दो कैलकुलेटिव क्वेश्चन है वो पेपर के अंदर पूछे गए थे। देखिए जो आपका स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालने का सूत्र क्या रहता है, एक प्लस सी एल आर बटे क्या रहता है एक हज़ार। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एक पॉइंट जीरो दो आठ। करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, option C. Next question है हमारा 97 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से भेड़ की किस नस्ल को राजस्थान की मेरिनो कहा जाता है? कौन सी भेड़ की नस्ल है जिसे राजस्थान की मेरिनो कहते हैं? आपके पास ऑप्शन है ए पुगल, ऑप्शन बी है नाली, ऑप्शन सी है मालपुरा, ऑप्शन डी है चोकला। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चोकला। चोकला को क्या कहा जाता है? राजस्थान की मेरिनो कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 नंबर हमारा क्वेश्चन रहेगा। देखिए, नवीनतम पशु धन गणना के अनुसार भारत के सभी राज्यों में बकरी की आबादी में राजस्थान का स्थान कौन सा है? नहीं, भारत के अंदर बकरी की संख्या के आधार पर राजस्थान किस नंबर पे है? ऑप्शन है तीसरा, ऑप्शन बी है प्रथम, ऑप्शन सी है दूसरा और ऑप्शन डी है चौथा। तो कौन सा आंसर होगा? देखिए, बकरी की संख्या भारत के अंदर सबसे अधिक है, यानी प्रथम स्थान हो जाएगा। और संख्या कितनी है बकरी की भारत के अंदर? जो बकरी की, सॉरी, राजस्थान के अंदर जो बकरी की संख्या है वो है दो पॉइंट आठ चार करोड़, दो पॉइंट आठ चार करोड़ है वो बकरी पाई जाती है, प्रथम स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 97 नंबर क्वेश्चन है, सॉरी 98 नंबर क्वेश्चन है, तांबे के रंग का शरीर भैंस की किस नस्ल की विशेषता है? यानी जो तांबे जैसा रंग है भैंस की किस नस्ल का होता है? ऑप्शन ए आपके पास मुर्रा, ऑप्शन बी है कुंडी और ऑप्शन सी है नीली रावी। यानी जो कॉपर कलर बॉडी होती है वो किस नस्ल की होती है? बफेलो की। इसका करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा भदावरी, ऑप्शन डी हो जाएगा Bhadawari, copper colour. Next question है हमारा 99 नंबर क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लोकप्रिय ऊनी भेड़ की नस्ल है। यानी विश्व की सबसे लोकप्रिय जो ऊनी भेड़ की नस्ल है, वूल सीप ब्रीड है, वो कौन सी है? ऑप्शन ए है मेरिनो, ऑप्शन बी है लिंकन, ऑप्शन सी है कोरिडोल, ऑप्शन डी है रेम्बोलिएट। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका हो जाएगा option A merino. Question number last हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सौ, हिफर को कहा जाता है। देखिए हिफर क्या होता है, मैंने आपको यूट्यूब क्लास के अंदर एक टर्मिनोलॉजी बताई थी, हिफर बताया था कि क्या होता है। देखिए ऑप्शन है नर युवा बैल यानी मेल यंग बुल, और ऑप्शन बी है एडल्ट मेल, और ऑप्शन सी है young female cattle before first parturition, और ऑप्शन डी है काउज आफ्टर फर्स्ट लैक्टेशन। देखिए हीफर क्या होता है, जिसे अपने क्या कहते हैं बच्चिया कहा जाता है, यानी ब्याने से पहले तक अपने क्या कहा जाता है, फीमेल जो आपकी रहती है गाय की, उसे अपने क्या कहते हैं, हीफर कहा जाता है, यानी जिसे अपने बछिया कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, पहले प्रसव से पहले युवा मादा मवेशी। तो ये आपका कृषि पर्यवेक्षक 2000 का 2021 का Question paper था। आप शाम को डेली लाइव आइए, एक से बढ़कर एक अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं वो आपको मैं डेली करवाऊंगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस क्लास को शेयर करिए, जितनी संख्या में स्टूडेंट होंगे उतना मेरे को थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा और मैं डेली आपके लिए लाइव क्लास है वो लेके आऊँगा। तो आज के लिए इतना ही, bye bye, take care, good night. कल मिलते हैं नई क्लास में।